Okay so hello everyone, आज हम लोग करने वाले हैं कलरिंग कुछ अलग टाइप का, कुछ डिफरेंट। तो आज का कलरिंग क्या होने वाला है, तो जैसे कि आप लोग को पता है कि आज है हैप्पी होली, तो होली की वजह से हम करेंगे होली टाइप का ही कुछ कलर। जी हाँ दोस्तों, आज हम funky colour करने वाले हैं। तो funky colour में हम कौन सा कलर करेंगे और किस तरह करना है पूरा डिटेल में दोस्तों आज का वीडियो देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हेयर्स आप लोग देख सकते हो कि बिल्कुल भी नेचुरल ब्लैक और वर्जिन हेयर है, इस पर कोई कलर नहीं किया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ग्लव्स पहन लेते हैं। जब तक हम लोग ग्लव्स पहन रहे हैं वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। तो चलिए लाइक कर लिए होंगे तो हम लोग ने ग्लव्स पहन लिया है और हम ले रहे हैं ब्लॉन्डर। तो जैसे कि आप लोग को पता है कोई भी funky colour या भी फैशन कलर जो भी करना हो अलग तरह का डिफरेंट, तो हमें उसके लिए हेयर्स को प्री लाइटनिंग करनी पड़ती है, क्योंकि उसके बिना आप लोग हेयर्स पर अच्छी तरीके से कलर नहीं कर पाओगे और कलर आएगा भी नहीं। तो ये चीज़ों को ध्यान देना है और आप लोग को कितना लेवल लिफ्ट करना है, जितना अच्छी तरीके से आप लोग अच्छी तरीके से प्री लाइटनिंग कर पाओगे, लेवल लिफ्ट कर पाओगे, अंडरकोट ला पाओगे, उतना ही अच्छा आप लोग का आपका जो डिज़ायर शेड है यानी कि जो भी कलर है आप लोग का funky colour, वो अच्छी तरीके से आ पाएगा। तो ये चीज़ का ध्यान रखते हुए आप लोग को प्री लाइटनिंग करना है। तो चलिए हम हमारा प्री लाइटनिंग थर्टी वॉल्यूम में यूज़ कर रहे हैं और थर्टी वॉल्यूम में अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर लेंगे और इसका मिक्सिंग रेशियो होगा वन इस टू टू, यानी कि जितना आप लोग का प्री लाइटनिंग होगा उतना ही उसका डबल आप लोग लोगे डेवलपर, उसे अच्छी तरीके से करोगे मिक्स। तो चलिए हमारा मिक्सिंग पूरा प्रॉपर तरीके से हो चुका है। अब हम लेते हैं हेयर्स को और हेयर्स को हम अच्छी तरीके से पतले पतले सेक्शंस पर लगाएंगे ताकि अच्छी तरीके से हमारा प्री लाइटनिंग हो पाए। तो दोस्तों हम लोग प्री लाइटनिंग लगाएंगे फॉइल पेपर में। तो फॉइल पेपर हमने पहले नीचे लगा लिया है और अब पतले पतले सेक्शंस लेते हुए जो भी हमने प्री लाइटनिंग तैयार किया है वो हम हेयर्स में लगाते जाएंगे। आप लोग प्री लाइटनिंग बहुत ही प्रॉपर तरीके से लगाना है और बहुत लोग का डाउट ये रहेगा कि हम हमारा फॉइल पेपर क्यों यूज़ करते हैं। तो फॉइल पेपर जो कि हीट जनरेट काफ़ी अच्छी तरीके से करता है और हमारे कलर करने के लिए हीट का काफ़ी ज़्यादा उसमें काम है। तो जितना जल्दी अच्छी तरीके से हीट जनरेट करेगा उतना ही अच्छे से हमारा अंडरकोट जल्दी आ पाएगा। तो हम इसे लगाकर थर्टी मिनट्स के लिए रखेंगे। तो देख सकते हो आप लोग कि पतले पतले सेक्शंस लेते हुए कर रहा हूँ। क्यों पतले पतले सेक्शंस? क्योंकि अगर आप लोग प्रॉपर तरीके से ज़्यादा मोटा सेक्शंस ले लिए और अपने कलर जो कि हमारा प्री लाइटनिंग है उसे लगा लिए तो प्री लाइटनिंग हमने ऊपर तरफ से अच्छी तरीके से लग जाएगा, बट नीचे जब हमारा प्री लाइटनिंग नहीं पहुंच पाएगा जिससे कि पैची लुक आएगा और कहीं पर आप लोग को अंडरकोट अच्छा मिलेगा, सही मिलेगा और कहीं पर प्रॉपर तरीके से हमारा अंडरकोट जो हमें चाहिए वो नहीं मिल पाएगा। तो इसीलिए आप लोग को ध्यान देना है और पतले सेक्शंस लेते हुए नीचे ऊपर की तरफ अच्छी तरीके से लगाना है और ग्लव जो कि हमने पहना है तो हम अच्छी तरीके से मल्सीफाई भी कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे से लगाना है, बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करना है। दोस्तों अगर आप लोग को कोई भी डाउट हो तो मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिश रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप लोग मुझे फॉलो करिए जब तक कि हम हमारा प्री लाइटनिंग अच्छे तरीके से लगा रहे हैं। तो आप लोग जब वीडियो खत्म हो जाए उसके बाद आप लोग Instagram पर जाके मुझे फॉलो कर सकते हो। तो चलिए हमने हमारे स्टेप बाय स्टेप पूरे सेक्शंस में लगा लिया है।
आप लोग को पहले क्लाइंट को कंफर्म कर लेना है जो भी funky colour उन्हें करना है वो funky colour उन्हें कितना चाहिए, कहीं बैक साइड में चाहिए या फिर साइड में चाहिए या फिर ज़्यादा दिखना चाहिए या फिर नहीं दिखना चाहिए। बहुत लोगों का क्लाइंट का रहता है डिज़ायर कि उन्हें ज़्यादा दिखना नहीं चाहिए, बस उन्हें जब भी दिखाना हो तब वो अच्छी तरीके से दिखा पाए। तो हम यहाँ पर चंक्स ही खाली कर रहे हैं। चंक्स इसलिए कर रहे हैं क्योंकि चंक्स को अच्छी तरीके से आसानी से उसे छुपाया जा सकता है हेयर्स में और जब चाहे तब उसे शो कर सकते हैं। तो चलिए हमने हमारा प्लेटिंग अच्छी तरीके से लगा लिया है और अब हम करेंगे इसे पैक। दोस्तों आप लोग जब भी फॉइल पेपर यूज़ करोगे तो फॉइल पेपर थोड़ा सा बड़ा ही लेना ताकि अच्छी तरीके से एक ही बार में आप लोग फॉइल पेपर पे लगा पाओ और उसे अच्छी तरीके से लॉक भी कर पाओ। लॉक लॉक किस तरह करते हैं तो देखिए आप लोग देख सकते हो कि पहले मैं साइड से दोनों तरफ से लगा ले रहा हूँ और फिर उसके बाद में लॉक देखिए किस तरह से किया जाता है। फॉइल पेपर को लॉक करना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए ये मैंने किया लॉक, इसे लॉक इसलिए किया क्योंकि जब हमने इसमें प्रीलाइटिंग लगाया है तो इसका वेट काफ़ी ज़्यादा आ गया है जो कि प्रोडक्ट हमने लगाया है, तो उससे फॉइल पेपर नीचे की तरफ सरक सकता है, तो इसलिए हमें लॉक करना पड़ता है। तो हम ऊपर की तरफ से उसे टर्न करके लॉक कर देंगे। तो अब देखिए हम इसे थर्टी मिनट्स के लिए छोड़ दिए हैं और then thirty minutes बाद हम हमारा अंडर कोट चेक करेंगे कि हमें जितना डिज़ायर अंडर कोट चाहिए उतना रेडी हो चुका है या नहीं। अगर नहीं हुआ रहेगा तो हम एक बार फिर इस ब्रश से अच्छे तरीके से ब्रशिंग करेंगे और then उसके बाद में फिर वेट करेंगे। तो चलिए पहले ओपन करके हम देख लेते हैं, शायद से मुझे लगता है जितना अंडर कोट चाहिए मिल चुका है। तो देखिए आप लोग देख सकते हो कि हमारा अंडर कोट आ चुका है, ये minimum seven to eight level तक आ चुका है। तो हम इसे फिर से एक बार ब्रशिंग अच्छी तरीके से कर ले रहे हैं ताकि अगर कोई भी हेयर्स कहीं पर भी छूट गया होगा तो उसमें प्रॉपर तरीके से लग पाएगा, क्योंकि हमें पैची लुक बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे शैम्पू चेयर पर और इसे अच्छी तरीके से करेंगे वॉश। तो वॉश किस तरह करना है देख सकते हो। तो हम आ चुके हैं शैम्पू चेयर पर और देखिए हमारा प्री लाइटनिंग जो हमने किया था उसे हम करेंगे वॉश। वॉश करते समय आप लोग को पूरे हेयर्स को वॉश करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप लोग ने जितना कलर लगाया करना है और जितना हमने प्री लाइटनिंग लगाया है बस उसी हेयर को आप लोग को वॉश करना है। तो अच्छे तरीके से इसे वॉश कर लेते हैं। आप चाहो तो पर्पल शैम्पू भी लगा सकते हो। पर्पल शैम्पू जो कि हमारा अंडर कोट को थोड़ा सा और जो भी येलोनेस है उसे अच्छी तरीके से कट कर पाएगा, जिससे कि हम जो भी हमारा कलर डिज़ाइड करेंगे, जो भी हम कलर लगाएंगे, funky colour हमारा आसानी से आ जाएगा। तो देखिए हमने अच्छे तरीके से वॉश करने के बाद में अब इसे कर रहे हैं ड्राई, और ड्राई करने के बाद इसे हम लगाएंगे हमारा funky colour. तो funky colour हम कौन सा यूज़ कर रहे हैं, कौन सी कंपनी का यूज़ कर रहे हैं और funky colour को कैसे मिक्सिंग करना है, मिक्सिंग रेशियो क्या होगा, उसका भी मैं आप लोगों को डिटेल में बताता हूँ। तो चलिए पहले आप देखिए प्रोडक्ट जो कि हम funky colour यूज़ कर रहे हैं। तो हम यूज़ कर रहे हैं Streax का, जो कि आप लोग देख सकते हो wonder Blue colour है और काफ़ी बेहतरीन इसका शेड है। इसका प्राइसिंग देख सकते हो कि ज़्यादा नहीं, कुछ 420 के आसपास इसका प्राइसिंग है। और अब आप लोग देख सकते हो इस बॉक्स को कि काफ़ी अच्छी पैकेजिंग भी है। तो देखिए यहाँ पर पूरा क्लियर लिखा है wonder Blue colour. तो अब हम इसे देखेंगे कि कितना हमें कलर आता है और किस तरह का हमें इसका रिजल्ट मिलता है। तो चलिए हमें उसको ट्यूब भी निकाल के दिखाते हैं आप लोग कि इसका ट्यूब अंदर से किस तरह से आप लोग को मिलेगा।
तो देखिए ट्यूब भी काफ़ी अच्छी पैकेजिंग है Streax की और काफ़ी अच्छा क्वांटिटी में मिलता है। चार सौ रुपये में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा कलर मिल जाता है, जिससे कि आप लोग अच्छे तरीके से कलर्स कर सकते हो। तो चलिए अब हम इसे कलर को मिक्सिंग करते हैं। तो मिक्सिंग करने के लिए मैं आप लोग को यहाँ पर कुछ बताना चाहूँगा। हम जब भी कलर को मिक्सिंग करते हैं तो हम यूज़ करते हैं डेवलपर, बट दोस्तों यहाँ पर आप लोग को डेवलपर यूज़ नहीं करना। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया यहाँ पर कुछ डिफरेंट है, यहाँ पर आप लोग को डेवलपर यूज़ नहीं करना है। जो हमारा Streax का funky colour जो आता है उसे आप लोग को डायरेक्टली लगाना है। तो डायरेक्टली किस तरह अप्लाई करना है देखिए, आप लोग इसे बॉयल में भी निकालने की जरूरत नहीं, आप लोग चाहो तो हाथ पे निकाल सकते हो या फिर डायरेक्टली आप लोग हेयर पर लगाकर मल्सीफाई कर सकते हो। तो इसका फ़ायदा यही है कि हमें डेवलपर वगैरह यूज़ करके मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली पतले पतले सेक्शंस लेते हुए और हेयर्स पर लगाकर उसे मल्सीफाई करते स्टार्ट कर देना है।
दोस्तों
तो यहाँ तक आ चुके हो और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए दोस्तों। और हाँ दोस्तों, पहली बार मेरे चैनल पर विजिट किए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना, क्योंकि दोस्तों काफ़ी मेहनत लगती है। आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और लाइक भी ज़रूर करना। तो इसका यही फ़ायदा है funky colour का। इसमें बहुत सारे कलर आते हैं, रेड आते हैं, ब्लू आते हैं, ग्रीन आते हैं, ऑरेंज आते हैं, पिंक आते हैं, जो भी आप लोग को चाहिए, जो भी हमारा फैशन कलर जो भी रहता है हमारा funky colour, वो सारे शेड आप लोग को Streax में मिलेंगे। तो और रिजल्ट भी इसका काफ़ी बेहतरीन आता है। funky colour में एक और ब्रांड आता था क्रेजी कलर, आप लोग ने देखा रहेगा, बट वो क्रेजी कलर काफ़ी महंगा रहता था और इसमें काफ़ी ज़्यादा हमको क्वान्टिटी मिलता है Streax के इसमें। तो मैंने दोनों यूज़ किया है, बट इसका रिजल्ट मुझे काफ़ी बेहतरीन लगा। और इसमें एक फ़ायदा ये है कि आप लोग को इसका ट्यूब में ज़्यादा मेहनत नहीं करती, बहुत ही बहुत ही सॉफ्ट तरीके से ही निकल जाता है। तो देखिए हम लोग स्टेप बाय स्टेप पतले सेक्शंस लेते हुए इसे मल्सीफाई करते जा रहे हैं और मल्सीफाई करेंगे, हेयर्स पे पूरा अच्छी तरीके से लगा लेंगे। Then आप लोग को इसे कितना देर रखना है और किस तरह आप लोग को इसे वॉश करना है ये भी मैं आप लोग को वीडियो में दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए। दोस्तों अभी हम काफ़ी ज़्यादा हेयर कट से रिलेटेड, हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड और कलरिंग से रिलेटेड वीडियो लेकर आते जा रहे हैं, तो आप लोग भी अपना प्यार दिखाते जाइए और इसी तरह जिसे भी नॉलेजेबल वीडियो चाहिए हेयर से रिलेटेड उसे शेयर करते जाइए ताकि उनका भी फ़ायदा हो पाए। तो चलिए हमने हमारा पूरा अच्छी तरीके से एप्लीकेशन कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसे रखेंगे थर्टी मिनट्स के लिए। जी हाँ दोस्तों, आधे घंटे के लिए आप लोग को इसे रखना है। Then आप लोग को इसे करना है वॉश। तो वॉश कर देंगे और वॉश करने के बाद मैं दिखाऊंगा इसका फाइनल रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन सा आने वाला है। तो चलिए इसे रिंस कर लेते हैं अच्छी तरीके से। और दोस्तों अब आप लोग को लगाना है सिर्फ कंडीशनर। कंडीशनर या फिर मास्क लगा सकते हो या फिर हेयर स्पा क्रीम रहे तो वो भी लगा सकते हो और उसे लगाकर then आपको वॉश करना। और ये हमारा फाइनल रिजल्ट आप लोग देख सकते हो। जो चंक्स किया था वो चंक्स काफ़ी बेहतरीन सा कलर आया है। मैं आप लोग को दिखाता हूँ निकाल कर हमारे चंक्स कितना बेहतरीन सा wonder Blue colour आया है। और आप लोग को भी अगर इस टाइप का कलर करवाना हो तो आप लोग मेरे सैलून में विजिट कर सकते हो। मेरा सैलून है कल्याण, जो कि मुंबई सिटी में आता है। और अपना प्यार इसी तरह बनाए रखना है। मेरा Instagram I D hair stylist Rohit, वहाँ पर जाकर फॉलो जरूर करना। अभी तो बहुत सारे वीडियो आने बाकी हैं, तो आप लोग दोस्तों इसी तरह अपना प्यार बनाए रखिए मेरे चैनल पर और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को हो सके शेयर करना। तो चलिए इसी तरह आप लोग के लिए नए नए हेयर कट से रिलेटेड वीडियो आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.